Hello friends, welcome to my channel madhu's kitchen में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ सुपर टेस्टी Mutton बनाने का एकदम नया, अलग और अनोखा तरीका शेयर कर रही हूँ। आज से पहले इस तरीके से आपने कभी भी Mutton नहीं बनाया होगा, एकदम नया तरीका है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये साढ़े सात सौ ग्राम Mutton लिया है। तो सबसे पहले हम Mutton को अच्छे से तीन से चार बार धो लेंगे। और यहाँ पर देखिएगा मैंने Mutton को अच्छे से क्लीन एंड वॉश कर लिया है और Mutton के अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए, इसके सारे पानी को हम अच्छे से निकाल देंगे। और यहाँ पर देखिएगा मैंने एक मिक्सिंग बाउल ले लिया है और उसमें हम डाल देंगे प्याज। तो यहाँ पर देखिएगा मैंने ये चार बड़े साइज की प्याज को पतला पतला स्लाइसों में कट कर लिया है। चार प्याज हम इसमें डालेंगे। Mutton आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। आधा किलो Mutton के हिसाब से आप ढाई सौ ग्राम प्याज लें। और अब इसमें डाल देंगे हम 15 से 20 लहसुन की कलियां। एक इंच अदरक के टुकड़े को देखिएगा मैंने यहाँ पर ये ग्रेट कर लिया है, आप चाहें तो इसको काट कर भी ले सकते हैं। तीन हरी मिर्च को देखिएगा मैंने इस तरीके से ये बीच से चीरा लगाकर लंबा लंबा काट लिया है, इनको भी डाल देंगे। और अब डाल देंगे देखिएगा इसमें कुछ खड़े मसाले। तो यहाँ पर देखिएगा मैंने एक चम्मच जीरा लिया है, आधा चम्मच शाह जीरा लिया है, अगर आपके पास हो तो ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। एक टुकड़ा दालचीनी का लिया है, एक बड़ी इलायची ली है, चार छोटी इलायची ली है, एक पीस जावित्री का लिया है, स्टार फूल लिया है, पाँच से छह लौंग ली है और दस से बारह काली मिर्च ली है। इन सभी को भी हम प्याज में डाल देंगे और अब इसमें हम Mutton डाल देंगे। अब इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, दो चम्मच भरकर डालेंगे इसमें कश्मीरी रेड चिली पाउडर। ये तीखा कम होता है बट इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। दो चम्मच भरकर डाल देंगे इसमें धनिया पाउडर, आधा चम्मच तीखा वाला रेड चिली पाउडर डालेंगे और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। तो मैं यहाँ पर इसमें एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक डाल रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। और अब देखिएगा हमें सभी मसालों को, प्याज को, Mutton को बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है। तो इस तरीके से देखिए हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक कि Mutton के ऊपर अच्छे से सभी मसालों का कोट ना हो जाए, जब तक हम सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिएगा इस तरीके से। और अब देखिएगा सभी मसाले बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स हो गए हैं, Mutton के ऊपर बहुत ही अच्छी तरीके से कोट हो गया है। ये देखिएगा चारों तरफ से बहुत ही अच्छी तरीके से Mutton के ऊपर मसाले लग गए हैं। तो इस टाइम पर देखिएगा हम इसमें डालेंगे एक चम्मच भरकर कसूरी मेथी, इससे बहुत ही अच्छा एक फ्लेवर आएगा Mutton curry में। और अब इसमें डाल देंगे सरसों का तेल। तो यहाँ पर देखिएगा मैंने तेल को बहुत ही अच्छी तरीके से गर्म कर लिया है। तो हमें इसमें सरसों के तेल का तड़का लगाना है। फ्रेंड्स, जब आप इस तरीके से तड़का लगाकर Mutton curry बनाएंगे ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो चलिए तेल को हम Mutton के साथ अच्छे से मिक्स कर देते हैं। फ्रेंड्स, हमने इसमें गरम तेल डाला है तो अभी हम इसको हाथ से नहीं छुएंगे, किसी बड़े चम्मच या स्टेपलर की हेल्प से आप इसको मिक्स कर सकते हैं। इस तरीके से देखिएगा इसमें बहुत ही अच्छी सी एक शाइनिंग आ जाएगी और इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही गजब का निकल कर आएगा।
फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की Mutton Recipe थोड़ी सी पसंद आ रही है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट के साथ साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और जो पहली बार मेरी वीडियोस देख रहे हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो देखिएगा सभी मसाले बहुत ही अच्छी तरीके से अब मिक्स हो गए हैं। तो चलिए अब इसको 10 मिनट के लिए हम रेस्ट के लिए रख देंगे। Mutton को रखे हुए 10 मिनट हो गए हैं। तो यहाँ पर देखिएगा गैस पर हमने एक कुकर रख लिया है और उसमें तीन बड़े चम्मच हम सरसों का तेल डाल देंगे और तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। और तेल भी अच्छे से गर्म हो गया है। तो देखिएगा अब हम इसमें डालेंगे तीन तेज पत्ता, दो सूखी लाल मिर्च और इनको देखिएगा हल्का सा पाँच से छह सेकंड के लिए हम भून लेंगे, जब तक कि हमने जो इसमें मिर्च डाली है वो फूल ना जाए। ये देखिएगा मिर्च अच्छे से फूल गई है। तो देखिएगा इस टाइम पर गैस की फ्लेम हमने बिल्कुल लो कर दी है ताकि जो हमने इसमें मसाले डाले हैं वो जले ना। और अब देखिएगा डालेंगे हम इसमें दो साबुत लहसुन की कलियां। तो यहाँ पर देखिएगा मैंने इनको ऊपर से हल्का हल्का सा कट कर दिया है ताकि जो मसालों का फ्लेवर है वो लहसुन के अंदर तक चला जाए। और इनको भी देखिएगा हम आधा मिनट के लिए इसी तरीके से भून लेंगे। फ्रेंड्स, जब आप इस तरीके से Mutton curry बनाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी, बिना किसी फालतू मेहनत के बहुत ही ज़्यादा सुपर टेस्टी Mutton curry बनकर तैयार होगी। तो देखिएगा अब Mutton को भी हम kukar में डाल देंगे। और अब देखिएगा Mutton को हम हाई फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए इस तरीके से लगातार चलाते हुए भून लेंगे। तो देखिएगा जब तक इसमें प्याज जो है वो थोड़ा सॉफ्ट ना होने लगे जब तक हम इसको चलाते हुए भूनेंगे और हमें इसको ढकना नहीं है और हाई फ्लेम पर ही भूनना है। तो चलिए इसको पाँच मिनट तक के लिए हम भून लेते हैं। और अब देखिएगा Mutton को भूनते हुए पाँच मिनट हो गए हैं और प्याज भी बहुत ही अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गई है। ये देखिएगा फ्रेंड्स, हाई फ्लेम पर भूनने से प्याज तो हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है और Mutton ने अभी पानी छोड़ना शुरू नहीं किया है। तो हमें इसको जब तक भूनना था जब तक कि प्याज अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। और यहाँ पर देखिएगा ये अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो चलिए अब हम इसको ढक देंगे और गैस की फ्लेम को हम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम लगभग 10 मिनट के लिए Mutton को भूनेंगे। और बीच-बीच में ढक्कन हटाकर हम इसको चेक भी करते रहेंगे। और ये देखिएगा हमने पाँच मिनट के बाद kukar का ढक्कन हटाया है और ये देखिएगा इसने काफ़ी पानी रिलीज कर दिया है। ये देखिएगा Mutton के अंदर अभी काफ़ी पानी हो गया है। तो एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं और फिर से हम kukar का ढक्कन लगा देंगे और इसको पाँच से छः मिनट के लिए और भून लेंगे। और 10 मिनट के बाद देखिएगा kukar का ढक्कन हमने हटा दिया है और ये देखिएगा Mutton हमारा काफ़ी अच्छी तरीके से भुन चुका है। ये देखिएगा बहुत ही अच्छी तरीके से हमारा Mutton भुन चुका है। और इसके अंदर जो हमने प्याज और लहसुन वगैरह डाले थे वो भी बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गए हैं। तो ये देखिएगा बहुत ही अच्छी तरीके से हमारा Mutton यहाँ पर भुनकर तैयार हो चुका है। तो इस टाइम पर हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो यहाँ पर देखिएगा मैंने एक बड़े साइज के टमाटर को ग्रेट कर लिया था, आप चाहें तो पेस्ट बनाकर भी ले सकते हैं। और अब टमाटर को भी Mutton के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और टमाटर को भी हमें अभी बहुत ही अच्छी तरीके से भूनना है जब तक कि टमाटर का कच्चापन पूरी तरीके से ना निकल जाए, जब तक हम टमाटर को Mutton के साथ भूनेंगे। इससे क्या होगा कि हमारा Mutton भी और अच्छी तरीके से भुन जाएगा और टमाटर भी बहुत ही अच्छी तरीके से भुन जाएगा। तो यहाँ पर देखिएगा टमाटर भी अच्छे से मिक्स हो गया है।
तो अब हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे और पाँच मिनट के लिए इसको और भून लेंगे। और पाँच मिनट के बाद ये देखिएगा हमारा टमाटर भी काफ़ी अच्छी तरीके से भुन गया है। ये देखिएगा इसने ऑयल को भी रिलीज़ करना शुरू कर दिया है। ये देखिएगा एक बार हम इसको अच्छे से चला लेंगे। तो चलिए अब इस टाइम पर हम इसमें डाल देंगे पानी। तो मैं यहाँ पर अभी इसमें एक गिलास पानी डाल रही हूँ और पानी हमें यहाँ पर देखिएगा हल्का गुनगुना ही लेना है, बिल्कुल ठंडा पानी हम नहीं लेंगे। गुनगुना पानी डालने से जो कुकिंग प्रोसेस है वो भी नहीं रुकता है और सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो यहाँ पर देखिएगा हम इसको एक बार और अच्छे से मिक्स कर देंगे और पानी में एक उबाल आने देंगे। फ्रेंड्स, इस तरीके से जब आप ये Mutton curry बनाएँगे ना तो इसे आप रोटी के साथ, चावल के साथ, नान के साथ, किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पर देखिएगा हमारी ग्रेवी भी अच्छे से मिक्स हो गई है और अब इसमें उबाल भी आने लग गया है। तो इस टाइम पर हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच भरकर मीट मसाला। तो आप मीट मसाला किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे और अब देखिएगा इन मसालों को भी हम ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिएगा इस तरीके से हम इनको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मसाले भी देखिएगा अब अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो अब हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम कुकर में दो सीटी लगाएँगे। दो सीटी आने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और इसके प्रेशर को खुद से रिलीज़ होने देंगे। तो यहाँ पर देखिएगा कुकर में दो सीटी आने के बाद हमने गैस को बंद कर दिया था और कुकर के प्रेशर को खुद से रिलीज़ होने दिया था। और अब देखिएगा इसका ढक्कन हटाकर देखते हैं और वाओ, ये देखिएगा कितनी बढ़िया हमारी Mutton curry बनकर तैयार हुई है। लग रही है ना एकदम डिलीशियस। ये देखिएगा बहुत ही अच्छी तरीके से ये पक भी गया है, बहुत ही अच्छा इसमें कलर आया है, बहुत ही अच्छी इस टाइम इसमें खुशबू आ रही है। तो है ना friends, super tasty mutton curry बनाने का सबसे नया, अलग और आसान तरीका, एकदम अनोखा तरीका, बिना ज़्यादा मेहनत किए सुपर टेस्टी Mutton curry बनकर एकदम तैयार है। और ये देखिएगा आपको चेक करके दिखाते हैं कि हमारा जो Mutton है कितनी अच्छी तरीके से गल गया है। ये देखिएगा एकदम से ये अलग हो गया है, इसका मतलब है कि Mutton बहुत ही अच्छी तरीके से पक गया है। तो फ्रेंड्स इस टाइम पर आप चाहें तो इसमें कटा हुआ हरा धनिया भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं डाल रही हूँ। और ये देखिएगा इसकी ग्रेवी का टेक्सचर भी कितना बढ़िया आया है, बहुत ही एकदम दानेदार इसकी ग्रेवी बनकर तैयार हुई है। तो चलिए अभी हम इसको रख देंगे दो मिनट सेट होने के बाद और उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। तो चलिए अब इसको सर्व करते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी आज की Mutton recipe थोड़ी सी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और जो चैनल पर पहली बार आए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मेरी आने वाली सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। Thank you.